हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं ALKA SARDA अपने चैनल से आप सब दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
सब्जी में हरा धनिया पत्ती डाल देने से खाने का स्वाद दोस्तों बहुत बढ़ जाता है। इसकी महक खाने को टेम्पटिंग बना देती है। इसकी बनी चटनी हर किसी के मुँह में पानी ला देती है। लेकिन इसकी सबसे बुरी बात यह है कि ये तुरंत ख़राब हो जाता है। इसे फ्रिज में रखने के बाद भी ये दो तीन दिन से ज़्यादा नहीं चलता है। अगर आपके साथ भी यही सब समस्या है तो आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इससे आपका हरा धनिया हफ्तों क्या महीनों तक फ्रेश रहेगा।
तो दोस्तों, मैं हूं ALKA SARDA और मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आजकल जैसा कि आप मार्केट में देख रहे हैं कि सारी हरे पत्ते की सब्जियाँ बहुत मिल रही हैं, जैसे मेथी, पालक, बथुआ, धनिया बहुत ज़्यादा मिल रहा है। लेकिन हमें किचन में सबसे ज़्यादा जो रोज़ चाहिए होता है वो क्या होता है? धनिया। धनिया जो होता है अभी तो आपको बहुत सस्ता मिल जाएगा, जैसे कि दस बीस रुपए की गड्डियाँ आपको मिल जाएँगी। लेकिन यही धनिया जब गर्मियाँ आती हैं तो बहुत बहुत ही महँगा हो जाता है। इवन आपको ज़्यादा पैसे देके भी ये अच्छा धनिया नहीं मिलता है। तो ऐसे में हमारे पास धनिया होना चाहिए। तो अगर आप धनिया स्टोर करना चाहते हो तो ये वीडियो धनिया की जो मैंने डाल रही हूँ उसको फॉलो कीजिए, तो आप बहुत समय तक अपने धनिया को स्टोर कर सकते हैं। आज जो मैं आपको वीडियो बता रही हूँ उसमें धनिया को हम ड्राई करके कैसे साल भर के लिए स्टोरेज कर सकते हैं ये मैं बताऊंगी। जिसे जब आ, हम चाहें उससे पानी पूरी का खाने का मन हो या पोहे में डालने का मन हो, चटनी में डाल डाल चटनी बनाएं, दाल सब्जी में डालने डालें तो हमें धनिए को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हमारे पास इतना स्टोरेज होगा कि हम पूरे उसको आराम से गर्मियों में चला सकते हैं और उसमें दोस्तों खुशबू भी बहुत ही बरकरार रहेगी। तो उसे ख़ास तरीके से मैं आज आपको बताऊंगी कि किस ख़ास तरीके से हमें धोना चाहिए, ख़ास तरीके से उसको तोड़ें और ख़ास तरीके से हम उसे सुखाएं। तो चलिए हम उसे देखते हैं। तो, तो देखिए मैंने एक बंच धनिया का ले लिया है। अब इस धनिया में से हमें क्या करना है कि जो फालतू की पत्तियां हैं, जैसे मेथी, पालक, सड़ी हुई सब पत्तियां होती हैं या बथुए की पत्तियां आ जाती है, जंगली घास आ जाती है, उसको हमें रिमूव रिमूव करना है। और दोस्तों ये जो मोटी मोटी डंडियां हैं इनको हमें इसी में रखना है और जो मोटी जड़ है इसकी उसमें को बिल्कुल मत फेंकिएगा दोस्तों, क्योंकि उसी में सबसे ज़्यादा मिनरल्स होते हैं, फास्फोरस होता है। ये ऐसी मोटी डंडियों को आप अपने पास ही रखिएगा, इसको भी हमें सुखाना ही है, इनको रखना है। और ये देखिए ये भी अच्छी रहती है, बहुत ज़्यादा कड़ी हो तो आप उसको निकाल दीजिए। इस तरह से ये हम धनिया को पूरा साफ़ कर लेंगे और जो पत्तियां हैं इसको अलग निकाल लेंगे।
ये देखिए, मैं जो मोटी मोटी डंडियाँ हैं, इनको अलग निकाल लेती हूँ बड़ी बड़ी सी जो, और जो मुलायम होती है उसको हम अपने धनिए में ही रख लेंगे। इस टाइप से हमने हर एक पत्ती और मुलायम डंडियों को ले लिया है और अब हम इसको इसी तरह से पूरे धनिए को साफ़ कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये मैंने अपना धनिया पूरा इसमें से जो पत्तियाँ थी बिल्कुल साफ़ कर लिया। अब हम हम इसको धोएंगे। क्योंकि दोस्तों धनिए में बहुत मिट्टी होती है तो इसे हमें बिल्कुल फ्री फ्लो वाटर में धोना चाहिए और कम से कम चार पाँच बार इसको धोना चाहिए। जो इसमें मिट्टी मिट्टी चिपकी होगी वो निकल जाए। तो हम इसको अच्छे से हाथों से मल मल के धो लेंगे और फिर इसके बाद में अब मैं यहाँ पे देखिए इसको मैंने धो लिया है और एक बार और मैं भरे पानी में धोऊँगी इसको। बिल्कुल मिट्टी निकल चुकी है और बिल्कुल साफ़ पानी आ रहा है। अब मैं आपको बताती हूँ, देखिए बिल्कुल साफ़ हो गई। इसमें क्या मिट्टी होती है और वो अगर रह जाए तो फिर वो हमारे हेल्थ को नुकसान पहुंचाती है। तो अब हमने इसको अच्छे से धो लिया और अब ये बिल्कुल पानी मेरा साफ़ हो चुका है। और बस अब मैं इसको अच्छे से निथार निथार के इसी छन्नी में डालूँगी। ये देखिए पूरा पानी साफ़ आ गया है। और जब तक सफ़ेद पानी नहीं निकले तब तक आप इसको धोते रहिए।
धनिया का सिर्फ़ स्वाद ही बेहतरीन नहीं होता, बल्कि ये एक औषधीय पौधा भी है जो कई गुणों से युक्त है। इसके सेवन से कई प्रकार के रोगों से छुटकारा मिल सकता है। धनिया पाचन शक्ति बढ़ाने, कोलेस्ट्रॉल लेवल मेंटेन करने, डायबिटीज़, किडनी के साथ कई रोगों में असरदार हो सकता है। इसमें प्रोटीन, वसा, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट्स, मिनरल होते हैं जो इसको पावरफुल बनाते हैं। इसके अलावा हरे धनिया में calcium, phosphorus, iron, carotene, thiamine,
potassium और विटामिन सी भी पाए जाते हैं।
अब फ्रेंड्स मैं आपको हरे धनिए के फ़ायदे बताऊंगी। दोस्तों ये हरा धनिया जो होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे डायबिटीज़ कंट्रोल होती है, पाचन शक्ति को बढ़ाता है, किडनी रोगों से हमें बचाता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके साथ साथ ये दोस्तों हमारे आंखों की रोशनी को भी बढ़ाता है और एनीमिया से राहत दिलाता है। डायबिटीज़ में ये फ़ायदेमंद है। जो हरा धनिया को ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए रामबाण कहा गया है। डायबिटीज़ रोगियों के लिए हरा धनिया किसी जड़ी बूटी से कम नहीं है। इसका रेगुलर सेवन से ब्लड में इंसुलिन की मात्रा को कंट्रोल किया जा सकता है। वज़न घटाने, ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने, एसिडिटी, सर्दी, खांसी, आंखों की रोशनी के लिए कमाल
है ये हरा धनिया। अब दोस्तों देखिए इसको मैंने अच्छे से धो लिया और इसका सारा पानी मैंने निकाल दिया। अब यहाँ पे एक सूती टॉवल ले लीजिए, इसको बिछा दीजिए और ये जितना भी हरा धनिया है ये सब आप इसके ऊपर सुखा दें। और इस बात का ध्यान रखिए कि ये धनिया को हमें छाया में ही सुखा, अगर हम इसको धूप में सुखाते हैं तो जो हरा कलर है ये बिल्कुल डार्क हो जाएगा और धनिया हमारा काला पड़ जाएगा। तो हमें इसे छाया में सुखाना है। अभी मैं इसको क्या करूँगी कि टॉवल से हल्के हल्के से थपथपाऊँगी इस टाइप से और इसे थोड़ा फरेरा कर देंगे। और अब अब हम इसे दो दिन के लिए कहीं पे छाया में सुखा देंगे। चाहे आप इसको कमरे में टेबल के ऊपर सुखा दीजिए या फिर फ़ैन के नीचे सुखा दीजिए। फिर हम दो दिन बाद इसको देखेंगे। इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए और बिल्कुल अच्छी तरह से सूख जाना चाहिए। बाकी का धनिया मैं बाद में इसको साफ़ करके फिर ऐसे ही सुखाऊँगी। और ये डंडियाँ जो है ये भी हम इसी में डाल देंगे ताकि ये सूख जाएँगी। दोस्तों, हरे धनिए के इतने फ़ायदे हैं कि अगर मैं गिनाने बैठूँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो इस हरे धनिए के फ़ायदे के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊँगी और फिर मैं आपको शेयर करूँगी। तो अब हम आगे देखते हैं कि हमारा धनिया हमने इसको टैप करके कपड़े पे सुखा दिया और ये देखिए दो दिन बाद मैंने इसको जब देखा तो ये बिल्कुल सूख गया था और इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं था। अब हम इसको अच्छे से मसल लेंगे क्योंकि इसकी डंडियाँ भी सूख चुकी हैं और ये भी पूरी तरह से इसकी पत्तियाँ भी सूख गई हैं। तो अब हम हम इसका पाउडर बना लेंगे, चाहे तो आप मिक्सी में भी बना सकते हैं या फिर हाथ से भी मसल सकते हैं। तो और इसका ग्रीन कलर दोस्तों बिल्कुल नहीं गया क्योंकि हमने इसको छाया में सुखाया था। तो ये बिल्कुल हमारा धनिया जो है इसी तरह से हम बाकी के धनिए को भी सुखा के अच्छे से उसको हम आ, साल भर के लिए महीने दो महीने या छः महीने या आप कहिए साल भर के लिए भी रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको बिल्कुल हाथ से मसल लिया है और डंडियाँ भी पूरी अच्छी तरह से इसकी आ, अंदर मसल के बिल्कुल पाउडर ज़्यादा पाउडर नहीं रखा है, थोड़ा इसको मैंने दरदरा सा रखा है ताकि इसमें पत्तियों का भी फ्लेवर आए जिसमें भी हम डालें। और ये देखिए कितना अच्छा ग्रीन कलर आया है। इसी तरह से आप चाहे इसको एयर टाइट डिब्बे में भी भर के रख सकते हैं। और बस दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं हो और ये बिल्कुल सूख जाए। और अगर आप चाहें तो इसको जो ये देखिए अभी इसमें जो थोड़ी छोटी डंडियाँ है तो आप इसको एक बार और हाथ से मसल लेंगे तो ये बिल्कुल डंडियाँ इतनी सॉफ्ट हो जाती हैं कि ये बिल्कुल आपको ये गले में नहीं फंसेंगे। और अगर आप चाहें तो इसको जब धनिया डालें किसी भी दाल में या फिर सब्जी में तो इसको थोड़ा सा पानी में डाल के रख देंगे तो वो बिल्कुल डंडियाँ भी मुलायम हो जाएँगी और वो घुल जाएँगी और सब्जी में भी डालेंगे तो ये घुल जाएँगी। तो डंडियों का तो बिल्कुल वो मत कीजिएगा कि ये गले में फंसेंगी या कुछ आपको परेशान नुकसान होगा इसको। और ये देखिए हमारा हरा धनिया जो पाउडर का बन गया। आप इसे चाहे साल भर रखिए या इसको कैसे भी रखिए, बाहर रखिए, फ्रिज में रखिए, और चाहे तो ये एयर टाइट डिब्बे में रखिए या फिर इस तरह के जिप लॉक बैग्स आते हैं, इसमें भी करके आप इसको फ्रिज में आराम से रख सकते हैं। तो ये ठंडा भी रहेगा, हरा भी रहेगा और इसमें जो खुशबू है एज it is ही रहेगी। तो ये लॉक लगा देंगे तो यह हमारा धनिया बिल्कुल आ, साल छः महीने साल भर तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। बस मेन बात हमें ये ध्यान रखनी है कि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर ना हो।
तो देखा दोस्तों आपने, ये हमारा हरा धनिया जो है कितना फ़ायदेमंद है और कितना ही टेस्टी तो है ही, साथ ही साथ इसमें कितने पौष्टिक तत्व होते हैं, मिनरल्स होते हैं, जिसको खाने से आ, हम हमारी बीमारियां भी ठीक होती हैं और हमारा बॉडी का पूरा आ, कहना चाहिए कि पूरी बॉडी ही इससे रिफ्रेश रहती है। तो आज दोस्तों आज की
कि मेरी इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा अगर अच्छी लगे तो, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ALKA SARDA चैनल को। फिर जल्दी ही मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो के साथ। Good bye.